Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal ji के लिए navratri special dress बनाने वाले हैं। आप देखें, हमने बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक इनकी बनाई है। ये हमारे तीन नंबर के कान्हा जी हैं, ये हमारे दो नंबर के कान्हा जी हैं। वीडियो में हमने इन्हें भी पहना के आपको दिखाया हुआ है कि कैसी लगेगी इनके ऊपर, इनके ऊपर किस तरह की फिटिंग आ रही है। और ये पोशाक आप एक नंबर को भी पहना सकते हैं। इस तरह से आप ये पोशाक एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर तक के कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। इसके पहले मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है, वहाँ से आप पाँच छः नंबर के लिए बना लें। ये देखिए, मैं कोशिश करूँगी कि मैं चार नंबर में भी जल्दी ही वीडियो अपलोड कर दूँ। बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बना लेते हैं gopal ji के लिए ये navratri special dress. ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये चुंदरी प्रिंट का फैब्रिक लिया हुआ है। इस तरह का फैब्रिक आपको मार्केट में मिल जाएगा। अगर आपको आपके मार्केट में ईजिली नहीं मिल पाता है तो आप क्या करें, चुंदरी ले सकते हैं। जो माता रानी की चुंदरी आती है दस से बारह रुपये में आपको मिल जाएगी। आप चुंदरी ले लें, एक चुंदरी में आप आराम से ये पोशाक बना लेंगे दो नंबर के लिए और तीन नंबर के लिए। अब मैं यहाँ पे आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। मैंने ये फैब्रिक पूरा थान से लिया था तो मुझे मिल गया, मुझे भी अवेलेबल नहीं हो पा रहा था जल्दी। और पिछले नवरात्रि में मैंने सारी वीडियो चुंदरी से ही बताई थी, तो आप चुंदरी ले सकते हैं, बेस्ट ऑप्शन है चुंदरी। ये देखिए, बट मुझे बहुत ज़्यादा की ज़रूरत होती है तो मैं कितनी चुंदरी खरीदूँगी। ये देखिए, यहाँ पे हमने इसकी चौड़ाई जो है वो तीन इंच रखी है। और अगर आप इसकी टोटल लंबाई की बात करेंगे तो ये देखें, टोटल लंबाई इसकी हमने रखी है, आपको मेज़र करके दिखाती हूँ। ये देखिए, साढ़े चौबीस इंच के करीब में है, साढ़े चौबीस इंच से थोड़ा सा कम है। सेम मेज़रमेंट में हमने अस्तर भी लिया हुआ है। ये देखें, ये अस्तर का हमारा फैब्रिक है रेड कलर का। ये हमारे चुंदरी की सीधी साइड है और ये इसकी उल्टी साइड है। तो सीधी साइड पे हम क्या करेंगे, इस तरह से अस्तर रखेंगे और यहाँ पे अस्तर रखने के बाद हम तीन साइड से इसे सिल देंगे। चलिए मैं यहाँ पे जल्दी से सिलाई लगा देती हूँ।
ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया और यहाँ पे हमने सिलने के बाद इसकी कमर को इकट्ठा करके कर दिया है। मैं आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ। ये देखिए ये टोटल हमारा 3.25 इंच में, मतलब 3 इंच और 3.5 इंच के बीच में जितना आता है उतने इंच में हमने इसको कर दिया है। अब हमें यहाँ पे नेफा लगाना है, तो नेफे के लिए हमने यहाँ पे ये फैब्रिक लिया हुआ है। अगर आप यहाँ पे इसकी लंबाई देखेंगे तो ये देखें, इसकी लंबाई हमने 5.5 इंच रखी है और चौड़ाई इसकी हमने लगभग 2 इंच के करीब में रखी है। हम क्या करेंगे, इसे यहाँ पे इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद डबल करेंगे और डबल करने के बाद अपने ड्रेस के ऊपर पीछे की साइड से रख के और सिल देंगे। यहाँ पे इस तरह से रख के हमें एक सिलाई लगानी है। चलिए मैं जल्दी से लगा देती हूँ।
ये देखिए, मैंने यहाँ पे चोली और पगड़ी दोनों के लिए इकट्ठा ही फैब्रिक ले लिया है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसकी लंबाई रखी है टोटल साढ़े ग्यारह इंच और चौड़ाई आप रख लें इसकी लगभग ढाई इंच, ढाई इंच के करीब में हमने रखी है। हम क्या करेंगे, इसे इस तरफ से मोड़ेंगे, फिर यहाँ से मोड़ेंगे, फिर दोनों को इकट्ठा एक दूसरे के ऊपर रख के एक सिलाई लगा देंगे। चलिए हम यहाँ पे इतना काम करते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी। अब अपनी सिलाई को कवर करने के लिए हम यहाँ पे इस तरह से टिश्यू रिबन लगा लेंगे, ऐसे करके। चलिए मैं यहाँ पे लगा के सिलाई लगा देती हूँ इस पर। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसे टिश्यू रिबन लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम पाँच इंच लंबाई का चाहिए पगड़ी के लिए, बाकी हम चोली में यूज़ करेंगे। तो ये पाँच इंच लंबाई का मैंने पगड़ी के निकाल लिए निकाल लिया और ये हमारा बचा हुआ हिस्सा चोली के लिए हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे इसे बीच से कट कर देते हैं चोली वाले को, और कट करने के बाद यहाँ पे हम इसे थोड़ी दूर तिरछा सिल देते हैं जिससे फिटिंग अच्छी आए।
ये देखिए यहाँ पे हमने इस तरह से सिल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसको अपने ड्रेस के साथ ही अटैच कर देंगे। ये हमारी जो ड्रेस है इस पे यहाँ रखेंगे और बीच से सिलाई लगा देंगे, तो यहाँ पे अटैच हो जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे इसे अटैच कर देती हूँ। अगेन आपको डोरी नहीं सिलनी है। ये देखिए यहाँ पे हमने डोरी नहीं सिली है। ये हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई। अब पगड़ी पे हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से हम इसे करेंगे, यहाँ पे ऐसे करके ये रेड वाला हिस्सा हम नीचे रखते हैं। ये देखिए इस तरह से ऐसे करेंगे। यहाँ पे ये वी शेप आया, यहाँ से हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है ऊपर की साइड से, और जो हमने एक्स्ट्रा रखा है इसे हम यहाँ पे ऐसे मोड़ेंगे और यहीं से हमें एक सिलाई लगा देनी है। एकदम सिंपल और आसान तरीके की पगड़ी है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। हमारी पगड़ी और ड्रेस रेडी हो गई है। चलिए मैं gopal ji को पहना के दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पोशाक मैंने अभी दो नंबर के कान्हा जी को पहनाई हुई है। आप देखिए कितने अच्छे से इन्हें फिट आई हुई है, कोई दिक्कत नहीं है। और अब मैं इन्हें तीन नंबर को पहना के दिखाने जा रही हूँ आपको। और ये पोशाक आप एक नंबर को भी पहना सकते हैं। एक नंबर के कान्हा जी मेरे पास नहीं है, नहीं तो मैं आप, आपको उनको भी पहना के दिखा देती। दो नंबर और तीन नंबर को मैं पहना के दिखा दे रही हूँ। दो नंबर को पहले ही पहना दिया है। तो एक नंबर में आपको इनकी पगड़ी थोड़ी सी छोटी करनी होगी। जहाँ पे हमने पगड़ी के लिए पाँच इंच लंबा लिया है, वहाँ पे आप पगड़ी के लिए साढ़े चार इंच लंबा ले लेंगे तो एक नंबर के कान्हा को आ जाएगी पगड़ी। ये देखें, यहाँ से मैं निकाल लेती हूँ और निकालने के बाद आप ये देख लीजिए साइज़ दोनों लोग का। ये देखिए, ये है दो नंबर और ये है तीन नंबर। काफ़ी सारे लोग को वीडियो में दिखाने के बाद भी लोग इतना अजीब अजीब सा कमेंट करते हैं, समझ ही नहीं आता है। अब वीडियो में दिखा ही रही हूँ मैं कि देखिए ये दो हैं और ये तीन, फिर भी लोग बोलते हैं कि कहीं ये तीन ही नहीं है, ऊपर से समझ नहीं आया, इसलिए मैंने दिखा दिया। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से हम इन्हें ऐसे पहना देंगे और ये वाला जो हिस्सा है ये ऐसे करके फ्रंट से आएगी इसकी डोरी। जब भी हम डोरी फ्रंट से लेके आते हैं तो फिटिंग बहुत अच्छी आ जाती है। ये देखिए इस तरह से हम फ्रंट से लेके आएंगे डोरी, इधर वाली भी दोनों साइड की डोरी जब हमारी फ्रंट से बैक पे जाएगी तो आसानी से बांध भी सकते हैं हम और फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे देखिए बांध दिया। एकदम सिंपल सा तरीका है गाइस, बहुत आसानी से आप बहुत ही गजब की पोशाक नवरात्रि में बना सकते हैं gopal ji के लिए। ये देखें, ये इस तरह से कितने अच्छे से ये कान्हा जी को फिट आ गई। अभी मैंने इसे प्रेस नहीं किया है, जब हम प्रेस करेंगे तो ये और अच्छे से सेट होगी। आप देखिए कितनी खूबसूरत सी फ्रॉक लग रही है इनकी। और ये जो पगड़ी है ये हम कैसे पहनाएंगे, आप देखें इस तरह से ये पगड़ी आप पहले कान्हा जी के पूरे ऐसे गले पे डाल दें और गले पे जब आप डाल लें फिर यहाँ से ऐसे सीधा करके इसे हल्का सा जब आप खींचेंगे ऊपर की तरफ तो इनके ये कान पे सेट हो जाएगी। अब देखें किसी भी चीज़ को पहनाने करने का तरीका आना चाहिए। आप देखिए कितने अच्छे से फिट हो गई है और बहुत ही खूबसूरत भी लग रही है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।